गाजा में इसराइली सेना अभी तक संभल नहीं पाई है वहीं गाजा के भीतर तमाम छोटे वड़े प्रतिरोधी संगठन एक साथ मिलकर आईडियफ की कमार तोड़ने में लगे हुए हैं ये सभी संगठन बेहदी चालाकी से इसराइली सेना को टार्गेट कर रहे हैं चाहे अलकासिम ब्रिगेड हो या फिर अलकुज ब्रिगेड और या फिर मुझाहिदीन ब्रिगेड ये सभी आईडियफ को घेर कर उस पर हमले कर रहे हैं और अब इसी कड़ी में इसलामिक जिहाद की सेन निशाखा अलकुज ब्रिगेड ने आईडियफ को एक बहुत बड़ा जटका दिया है दर असल अलकुज ब्रिगेड ने गाजा बॉर्डर के आसपास बसे कई सेटलमेंट्स पर ताबर तोड बंबारी की है अलकुज का कहना है कि उसने अश्दोद, अश्केलॉन और गाजा में बने सेटलमेंट्स पर कई राउंड्स रॉकेट फायर किये हैं अलकुज ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें अलकुज के लड़ाके घनी हरियाली के बीच जमीन पर रॉकेट लाउंचर तैनात कर रहे हैं और फिर वो उसमें एक बड़ा सार रॉकेट लगा देते हैं जिसे कुछी सेकंडों बाद फायर कर दिया जाता है अलकुज के अलावा अलकसा ब्रिगेट ने भी नेटजरी मैकसिस में इसराइली सैनीको पर दो 107 mm रॉकेट और हैवी मोटर गोले दागने का दावा किया है अलकसा ब्रिगेट ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें एक लड़ा का पहले तो जमीन पर दो लाउंचर लगाता है और फिर उसमें रॉकेट लगा कर उन्हें फायर कर देता है और इस हमले के बीच आलमुजाहिदीन ब्रिगेट ने अनसार ब्रिगेट के साथ मिलकर इसी इलाके में आईडियाफ पर एक और बड़ा टैक किया है जिसका एक वीडियो फुटेज भी सामने आया है इस वीडियो में दिख रहा है कि कैसे एक नकाब पोश्ट लड़ा का लाउंचर में कई रॉकेट फिट करता है और फिर उन्हें दना दन फायर कर देता है इसके बाद अलकुज ब्रिगेड और अलकासिम ब्रिगेड एक साथ मिलकर सुझाया कैम्प में इसराइली सैनिकों पर धावा बोल देते हैं अलकुज और अलकासिम के लड़ा के एंटी परसनल गोलों से आईडियफ के जवानों पर हमला करते हैं हमास के लड़ा के पहले तो कैमरे से IDF की निगरानी करते हैं और उसके बाद सामने की बिल्डिंग में तैनात IDF के जवानों पर घात लगा कर फायर कर देते हैं हमास का एक लड़ा का स्नाइपर राइफल से सामने खड़े IDF के जवान पर हमला कर देता है इसके बाद दूर एक छट पर तैनाद आईडियाफ के एक और जवान पर रॉकेट से हमला होता है और इस हमले के बाद अलकुज के लड़ा के अल्शो जया में घुसने की कोशिश कर रहे इसराइली सैनिकों पर हमला कर देते हैं हमास के इस वीडियो में दूर खंडर पड़ी एक इमारत में आईडियाफ का एक जवान पोजिशन लिए होई दिखता है जिस पर हमास का एक लड़ा का स्नाइपर राइफल से निशाना लगाता है और अचानक से आईडियाफ का ये जवान या तो नीचे छिप जाता है या फिर गोली लगने से गिर जाता है आपको बता दे कि गाज़ा के अलावा अलकासिम ब्रिगेड ने वेस्ट बैंक और बारता गाओं के बीच बसे हरमेश सेटलमेंट पर एक बड़ा हमला किया है यहाँ पर अलकासिम ने इसराइली सेना के वाहन के रास्ते में आईडि विसफोर्ट अग बिचा दिया था जो आईडियाफ के से निवाहनों के आते ही फट गया और इस हमले से पहले इसराइली मीडिया ने कहा था कि हरमीश सेटलमेंट के पास एक इलाके में चार इसराइली खायल हुए थे ये धमा का उस वक्त हुआ जब इन में से एक इसराइली गाड़ी से भार निकल कर दरवाजा खुलने लगा तब ही ये आईडि प्लास्ट हो गया और इस हमले के बाद अलकासिम ब्रिगेड ने आईडि अफ को धमकी देते हुए कहा है कि वो वेस्ट बैंक में इसराइली सेटलर्स पर अपने हमले जारी रखेगा